Hello everyone, welcome to our YouTube channel Kanti's kids. क्या आपका बच्चा भी बहुत ज़्यादा मोबाइल देखता है और आप परेशान हो गए हैं और सोचते हैं कि ये आदत हम कैसे छुड़ाएँ, तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। आज इस वीडियो में हम यही देखेंगे कि छोटे बच्चों की की मोबाइल देखने की आदत हम कैसे छुड़ाएँ। तो चलिए अभी हम देखते हैं। आज के दौर में ज़्यादातर पेरेंट्स की यही समस्या है कि हमारा बच्चा बहुत देर तक मोबाइल देखता है या फिर टीवी देखता है, जो कि उसके हेल्थ के लिए ठीक नहीं होता है, जिससे हर पेरेंट्स बस यही सोचते हैं कि ये आदत हम कैसे छुड़ाएँ। तो चलिए इसके लिए हम कुछ टिप्स शेयर करेंगे जो आपके लिए हेल्पफुल होगा। सबसे पहले तो हमें ये ध्यान देना है कि हम बच्चों के सामने कितनी देर तक हम मोबाइल और टीवी देखते हैं, क्योंकि हमारा बच्चा हम, हमें ही फॉलो करता है। जैसे कि हम बच्चे के लिए रोल मॉडल हैं और बच्चा यही सोचता है कि हमारे पेरेंट्स क्या कर रहे हैं, हम भी वैसा ही करना सोचेंगे। तो सबसे पहले हमें खुद पे कंट्रोल करना चाहिए। हमें भी बच्चों के सामने ज़्यादा देर तक मोबाइल या टीवी नहीं देखना चाहिए और जिससे बच्चे को भी समझ में आएगा कि नहीं मोबाइल। इससे पहले क्या था कि हम लोगों के टाइम में हमारे पेरेंट्स ज़्यादा देर तक मोबाइल और टीवी नहीं देखते थे, तो हम लोगों ने भी अपने बचपन में मोबाइल, क्योंकि हमारे समय में स्मार्टफ़ोन नहीं होते थे जब हम लोग बच्चे होते थे। आज के जनरेशन में स्मार्टफ़ोन तो सबके पास हो गए हैं, तो जिससे हम लोग दिन भर फ़ोन देखते हैं और बच्चे भी वहीं देख के हमें फॉलो करते हैं, जिसके लिए हमें भी खुद पर कंट्रोल करना होगा। हमें भी अपने बारे में ये सोचना होगा कि हम कम से कम फ़ोन और टीवी देखें। अगर अगर हम फ़ोन का यूज़ ज़्यादा बच्चे के सामने करते हैं तो बच्चों को भी फ़ोन फ़ोन देखने की आदत लग जाती है। हमारे बच्चे छोटे हैं और हम उनका ध्यान इधर उधर मोड़ सकते हैं। हम बच्चों को इंडोर गेम जैसे लूडो, कैरम ये सब में थोड़ा बिजी रखेंगे तो बच्चों का फ़ोन पर कम ध्यान जाता है। अगर हमारे बच्चे ज़्यादा छोटे हैं, जैसे नर्सरी लेवल के हैं या फिर L K G, U K G के हैं, तो हम उन्हें ब्लॉक्स के थ्रू भी बिजी रख सकते हैं। जैसे ब्लॉक्स देखिए पिक्चर में आते हैं जो कि हम स्क्रीन पे दिखा रहे हैं, ऐसे भी ब्लॉक्स बच्चों को हम दे सकते हैं जिससे बच्चे उसमें खेल के कुछ अच्छा सीखेंगे भी और अच्छे से अपना टाइम भी स्पेंड करेंगे। या फिर हम बच्चों को ड्राइंग करने के लिए दे सकते हैं, या फिर अगर बच्चे मोबाइल ही देखते हैं तो मोबाइल में भी हम कुछ ऐसा चला कर दे सकते हैं जैसे बच्चे कुछ सीख पाएँ, जैसे कुछ डांस का लगा कर दे सकते हैं, कुछ ड्राइंग का लगा कर दे सकते हैं, जिसे देखकर बच्चे करते हैं, जिससे उन, उन्हें कुछ सीखने में भी हेल्प मिलती है। अभी जैसे अभी हम कोविड के चलते बच्चों को बाहर नहीं भेज सकते, तो हम घर में भी बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करेंगे और उनके साथ इंडोर गेम खेलेंगे। बच्चे अकेले होते हैं तो घर में भी बोर होते हैं तो इसके लिए भी उन्हें मोबाइल चाहिए होता है। जैसा कि सारे पेरेंट्स को पता है, आजकल तो बच्चे वैसे भी मोबाइल पे पढ़ाई कर रहे हैं, ऑनलाइन ही सारे क्लासेस चल रहे हैं, तो इसके लिए भी फ़ोन चाहिए। तो वो तो ठीक है, लेकिन बाद में भी बच्चे मोबाइल का यूज़ करना सोचते हैं कि हमें मोबाइल मिल जाए, कोई गेम या फिर कुछ भी वीडियो लगाए या देखें दिन भर। तो इस चीज़ को हम ऐसे रोक सकते हैं कि बच्चों को हम किसी एक्टिविटी में बिजी कर दें
जो कि उनके लिए इंटरेस्टिंग हो और उनका मन लगा रहे और वो ईज़िली करते रहें और कुछ नया सीखते रहें।
जिससे उनकी ज़्यादा देर तक मोबाइल देखने की आदत या फिर टीवी देखने की आदत छूट जाए। ओके, तो ये थे kuchh tips. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thank you for watching. Like, share, subscribe.